पिछले वीडियो में मैंने आपके साथ फर्स्ट एट चैप्टर्स की समरी दी थी one up on Wall Street book, जिसके ऑथर है peter lynch. इस वीडियो में मैं आपको बाकी चैप्टर्स की समरी शेयर करूंगा। Chapter nine, stocks I would avoid. इस चैप्टर में ऑथर बात करते हैं कि वो किस टाइप के स्टॉक्स को कभी भी नहीं खरीदते हैं। Number one, hottest stock in the hottest industry. वो कभी भी सबसे ट्रेंडी स्टॉक्स या जिसके बारे में सभी बात कर रहे हैं कि ये बहुत अच्छा रिटर्न्स देने वाला है कुछ सालों में, पीटर कभी भी उनमें इन्वेस्ट नहीं करते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि हॉट स्टॉक बहुत जल्दी ऊपर जाते हैं, पर इनका जब फॉल आता है तो ये बहुत ज्यादा नुकसान कराता है एक investor को। वो इस बुक में कहते हैं कि अगर आपको अपना घर चलाना है हॉटेस्ट स्टॉक के प्रॉफिट से, तो वो दिन दूर नहीं जब आप रोड पे आ जाएंगे। Number two, be aware the next something. वो इस बुक में कहते हैं कि अगर उनको ये सुनने में आता है कि ये नेक्स्ट आईबीएम है या ये नेक्स्ट मैकडोनल्ड्स है या ये नेक्स्ट इंटेल है या फिर ये नेक्स्ट डिज्नी है, तो वो उनमें भी इन्वेस्ट नहीं करते हैं। Chapter three, avoid diversification. Diversification word का मतलब है जब आप किसी ऐसी जगह इन्वेस्ट करते हो जहां पर आपको नॉलेज कम है, पर आपने अपने टोटल इन्वेस्टमेंट का एक बहुत बड़ा पोर्शन उसमें इन्वेस्ट कर रखा है और ये बहुत ज्यादा रिस्की हो सकता है आपके लिए। एग्जाम्पल, अगर आपने अपने लिए डिसाइड किया है कि आप technology, health care, consumer products and finance के स्टॉक्स पे इन्वेस्ट करेंगे क्योंकि आपने इनमें रिसर्च किया है और इन इंडस्ट्रीज के बारे में आपको नॉलेज भी है, पर अचानक से जिम में दो लोग बात कर रहे थे एक स्टील कंपनी के शेयर्स के बारे में और आपने बस ये सुनकर उस कंपनी में हेवीली इन्वेस्ट कर दिया। Number four, be aware the whisper stocks. Whisper stock का मतलब है वो स्टॉक्स जिसके बारे में लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं और ये अक्सर एक प्राइवेट ग्रुप में होता है, जैसे सोशल मीडिया ग्रुप्स या प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप, जहां पर लोग टिप या कोई इनसाइड इंफॉर्मेशन के बेसिस पर अपने पैसे इन्वेस्ट करते हैं स्टॉक्स में और ये प्रॉमिस भी करते हैं कि रिटर्न्स जल्दी मिलेंगे। तो ऑथर ऐसे स्टॉक्स को भी अवॉइड करते हैं और ऐसे ग्रुप से भी दूर रहते हैं। Number five, be aware the stock with the exciting name. Peter Lynch का मानना है कि investor को एक्साइटिंग कंपनी नेम से भी बचना चाहिए। अगर कंपनी के नाम में एडवांस्ड, लीडिंग, माइक्रो या कुछ भी ट्रेंडिंग हो तो सिर्फ उस ब्रांड नेम की वजह से आपको उसमें इन्वेस्ट नहीं करना है। तो ये थे पांच कैटेगरी ऑफ स्टॉक्स जिसमें peter lynch कभी इन्वेस्ट नहीं करते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे, chapter ten, earnings, earnings, earnings. इस चैप्टर में ऑथर ने हमें सिखाया है कि एक कंपनी तभी वैल्यूबल बनती है जब वो ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाएगी एंड ज्यादा से ज्यादा उनके पास नेट एसेट होगा। आपको एक बार के लिए सब कुछ छोड़ के बस ये देखना है कि कंपनी कितने पैसे कमा रही है और क्या उनकी अर्निंग्स साल पर साल बढ़ रही है या नहीं। अगर बढ़ रही है तो कितने परसेंटेज में बढ़ रही है। अब ऑथर इंट्रोड्यूस करते हैं पीई रेशियो का। पीई रेशियो यानी प्राइस टू अर्निंग रेशियो हमें रिलेशनशिप बताता है स्टॉक प्राइस एंड कंपनी के अर्निंग्स में। पीई रेशियो से हम ये भी समझते हैं कि एक स्टॉक प्राइस क्या ओवर प्राइस्ड है, फेयरली प्राइस है या अंडर प्राइस्ड है कंपेयर टू कंपनी की जो पैसे कमाने की पोटेंशियल है। इसका फॉर्मूला बहुत ही ईजी है। किसी भी स्टॉक का करंट प्राइस से अर्निंग्स पर शेयर को डिवाइड करने से आपको उस कंपनी का पीई रेशियो मिल जाता है। जैसे अगर एक कंपनी ए का स्टॉक प्राइस है हंड्रेड रुपीज और पिछले एक साल का ईपीएस यानी अर्निंग्स पर शेयर रहा है टेन, देन कंपनी का पी रेशियो होगा hundred divided by ten equals to ten. बिल्कुल सिंपल में समझाऊं तो पी रेशियो का मतलब है कि एक investor किसी कंपनी के एक रुपए के प्रॉफिट के लिए कितना देने के लिए रेडी है, यानी कंपनी ए के एक रुपए के प्रॉफिट के लिए investor दस रुपए देने के लिए रेडी है। जैसे ये कुछ इंडियन बैंक्स है जिनका पी रेशियो आप देख सकते हैं, तो investors 19.96 रुपीस देने के लिए रेडी हैं HDFC bank के एक रुपए के प्रॉफिट के लिए। वही बैंक ऑफ बड़ौदा के एक रुपए के प्रॉफिट के लिए investors 11.72 रुपीस देने के लिए रेडी हैं। अब आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि HDFC bank के एक रुपए के लिए investors ज्यादा क्यों दे रहे हैं बैंक ऑफ बड़ौदा से। हाई पी रेशियो ये बताता है कि investors को हाई एक्सपेक्टेशंस है कि ये कंपनी फ्यूचर में और ज्यादा अर्निंग्स ग्रोथ अचीव कर पाएगी, इसीलिए स्टॉक प्राइस महंगा है उसके करंट अर्निंग से। तो यहाँ HDFC bank पर investor को ज्यादा भरोसा है कि ये ज्यादा अर्निंग्स करेगी कंपेयर टू बाकी बैंक से। दूसरा सेक्शन इस चैप्टर में फ्यूचर अर्निंग्स का। ऑथर कहते हैं कि सबसे बेस्ट तरीका है किसी भी कंपनी का फ्यूचर अर्निंग्स प्रेडिक्ट करने के लिए उनके करंट अर्निंग्स को एनालाइज करना उनके पास्ट अर्निंग से। एक कंपनी पांच तरीके से अपने अर्निंग्स बढ़ा सकती है। नंबर वन, रिड्यूस कॉस्ट, यानी अपने खर्चों को कम करके। नंबर टू, रेज प्राइसेस, यानी अपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स का प्राइस बढ़ाना। Number three, expand into new market, यानी नए मार्केट में एंटर होना। Number four, sell more of it product in the old market और ओल्ड एग्जिस्टिंग कस्टमर, अपने प्रोडक्ट को ज्यादा बेचना अपने पुराने मार्केट में या फिर अपने पुराने कस्टमर को ज्यादा बेचना। नंबर फाइव, अपने लूजिंग ऑपरेशंस को बंद करना या उसे बेटर करना। ऑथर कहते हैं कि अर्निंग्स बढ़ने पर स्टॉक प्राइस भी उसे फॉलो करता है, इसीलिए कंपनी का स्टॉक प्राइस बढ़ने का सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है उसका अर्निंग्स। तो ये था चैप्टर टेन का समरी। अब आते हैं चैप्टर इलेवन पे। Chapter eleven, the two minute drill. तो ऑथर कहते हैं एज अ investor सबसे पहले आपको ये जानना है कि जिस स्टॉक में आप इंटरेस्टेड हो वो किस कैटेगरी में आता है और उनका पीई रेशियो क्या है और साथ ही साथ फ्यूचर अर्निंग्स क्या हो सकता है। ये आपको हेल्प करेगा कंपनी की वैल्यूएशन को एनालाइज करने में। दूसरा स्टेप है कि आपको कंपनी के बारे में जितना हो सके उतना आपको जानना है। उसके बाद फिर ऑथर इंट्रोड्यूस करते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट जो है the two minute story of the company. यानी वो कहते हैं कि किसी भी स्टॉक को खरीदने से पहले आपको एटलीस्ट दो मिनट तक उस कंपनी के बारे में आप बोल सको कि आप उस कंपनी में क्यों इंटरेस्टेड हो, क्या रीजंस हैं कि ये कंपनी ग्रो करने वाली है एंड क्या क्या चैलेंजेस वो कंपनी फेस कर सकती है अपने ग्रोथ में। एग्जाम्पल मान लेते हैं कि मैं HDFC bank के स्टॉक्स में इंटरेस्टेड हूँ, ये रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, तो मेरा टू मिनट स्टोरी कुछ इस प्रकार का होगा। HDFC बैंक एक स्टॉलवॉट स्टॉक है, यानी ये इंडिया की one of the largest private sector bank है और ये लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है, क्योंकि इनका एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन है इंडियन बैंकिंग इंडस्ट्री में, बढ़िया फाइनेंशियल परफॉर्मेंस रहा है एंड मैनेजमेंट भी बहुत अच्छा है। एचडीएफसी बैंक को बेनिफिट होने वाला है इंडिया की ग्रोइंग इकोनॉमी की वजह से, क्योंकि कंज्यूमर की डिमांड भी बढ़ रही है। इनके पास extensive branch network, technological advancements and strong customer focus है। एचडीएफसी बैंक ने healthy profitability, efficient asset quality management and अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड रखा है सस्टेनेबल ग्रोथ का। चैलेंजेस की बात करें तो पहला चैलेंज है रेगुलेटरी इन्वायरमेंट। बैंकिंग सेक्टर में इंडिया में बहुत ही ज्यादा डायनामिक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क पर ऑपरेट करता है, तो कुछ नए रूल्स एंड रेगुलेशन की वजह से इनको प्रॉब्लम हो सकती है। चैलेंज नंबर टू है हाई कंपटीशन। इंडिया में लोकल एंड इंटरनेशनल बैंक्स का प्रेजेंस भी बहुत हाई है, जिस वजह से एचडीएफसी बैंक के बहुत सारे कंपटीशन है, तो एचडीएफसी बैंक को लगातार अपने आप को इंप्रूव करना पड़ेगा। इसी तरह जिस भी कंपनी के शेयर्स में आप इंटरेस्टेड हो उसका टू मिनट स्टोरी आप कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। Chapter 12, getting the facts. इस चैप्टर में ऑथर बात करते हैं कि कंपनी के रूमर्स पर नहीं बल्कि कंपनी की फैक्ट्स पर भरोसा करना चाहिए, जिसके लिए आपको कंपनी की एनुअल रिपोर्ट पढ़ना चाहिए। Chapter 13, some famous numbers. इसमें ऑथर ने कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स को देखने को बोला है जिस भी कंपनी में आप इंटरेस्टेड हो इन्वेस्ट करने के लिए। इन सारे नंबर्स को उनके कंपटीशन से आपको कंपेयर करना है। मैं आपको डिटेल में तो एक्सप्लेन नहीं कर सकता क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं आपके साथ उनके नाम शेयर कर सकता हूँ। Number one, percentage of sales. Number two, PE ratio. Number three, debt to equity ratio. Number four, dividends. Number five, book value. Number six, cash flow. Number seven, inventories. Number eight, growth rate. Number nine, profit after tax. जैसे अगर आपको एचडीएफसी बैंक को बैंक ऑफ बड़ौदा से कंपेयर करना है तो इन सारे नंबर्स को आप एक्सेल शीट में पुट करके कंपेयर कर सकते हैं। Chapter 14, rechecking the story. Author कहते हैं कि कुछ महीनों के बाद आप अपने सिलेक्टेड कंपनीज की स्टोरी को रीचेक करना है आपको, यानी क्या जैसा आपने सोचा था वैसा वो परफॉर्म कर रहा है या नहीं। जैसे अर्निंग्स एज एक्सपेक्टेड है कि नहीं, क्या उनकी प्रोडक्ट की सेल्स बढ़ी है या नहीं। अगर आपकी सिलेक्टेड कंपनी एक फास्ट ग्रोअर है तो क्या आने वाले समय में भी वो इस ग्रोथ को मेंटेन कर पाएगी या नहीं। Chapter 15, the final checklist. इस चैप्टर में ऑथर ने पार्ट वन एंड पार्ट टू को समराइज किया है, लेकिन मैं आपके साथ वो सारे पॉइंट्स शेयर करूंगा जो अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया है, जिससे कंटेंट रिपीट ना हो आपके लिए और आपका कीमती समय वेस्ट ना हो। नंबर वन, बड़ी कंपनीज धीरे चलती हैं पर छोटी कंपनीज बहुत फास्ट चलती हैं। नंबर टू, आपको कितना प्रॉफिट होने वाला है ये कंपनी की साइज पर भी डिपेंड करता है। नंबर थ्री, छोटी कंपनीज को चूज कीजिए अपने इन्वेस्टमेंट के लिए जो प्रॉफिटेबल है और जिनकी फ्यूचर ग्रोथ की प्लानिंग बहुत सॉलिड हो। नंबर फोर, ऐसी कंपनी से दूर रहिए जिनका ग्रोथ रेट पचास परसेंट से ज्यादा हो। नंबर पांच, कंपनीज जिनके ऊपर कोई लोन नहीं होता है उनके कंगाल होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। नंबर सिक्स, हफ्ते में एक घंटा अपने इन्वेस्टमेंट्स एंड stock market में दीजिए और अपने नॉलेज एंड एक्सपीरियंस को बढ़ाइए। तो ये था पार्ट टू की समरी।
अब हम आते हैं पार्ट थ्री पे, जो है the long term view chapter 16 designing a portfolio. इस चैप्टर में ऑथर ने सजेस्ट किया है कि अपने पोर्टफोलियो में मिनिमम तीन से दस स्टॉक्स होने चाहिए और वो सारे स्टॉक्स अगर डिफरेंट कैटेगरीज के हैं तो बेटर है, इससे आपका रिस्क कम हो जाता है। Chapter 17 the best time to buy and sell. पहला क्वेश्चन है व्हेन टू बाय स्टॉक्स, जिसमें ऑथर कहते हैं कि जिस दिन आपको लगे कि आप रेडी हो और आपने रिसर्च किया है किसी भी स्टॉक पे, उसी दिन आपके लिए सबसे बेस्ट है स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने के लिए। लेकिन स्टॉक्स कब बेचना है ये कई सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, पर इन जनरल आपको तब स्टॉक्स बेचना चाहिए जब आपकी इन्वेस्टमेंट रिसर्च फेल हो जाती है, जैसे कि कंपनी की फंडामेंटल्स खराब हो रही है, कंपनी का कॉम्पिटिटिव एडवांटेज खत्म हो रहा है या इंडस्ट्री में मेजर चेंज आया है, जिससे कि उस कंपनी की ग्रोथ की पॉसिबिलिटी अभी बहुत कम है फ्यूचर में। एक और रीजन है स्टॉक्स को बेचने का, जब वो आपके टारगेट को हिट कर दे, या अगर आपको अपने पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करना हो, या फिर आपको अगर तुरंत कैश की जरूरत है तब आप स्टॉक्स को बेच सकते हैं। Chapter 18 the 12 silliest and the most dangerous things people say about stock prices. इस चैप्टर में ऑथर ने बात की है कि 12 ऐसी डेंजरस चीजें जो लोग हमेशा बोलते हैं stock market के बारे में, लेकिन मैं आपके साथ पांच सबसे इंपॉर्टेंट लाइंस शेयर करूंगा जो मुझे सबसे इंटरेस्टिंग लगी। नंबर वन, अगर एक कोई स्टॉक का प्राइस बहुत नीचे आ गया है तो लोगों को लगता है इससे और नीचे ये नहीं जाएगा, जो कि बिल्कुल गलत है। नंबर टू, ये स्टॉक अब यहाँ से ऊपर जाने वाला है, ये भी कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है। नंबर थ्री, ये स्टॉक अपना पीक पर आ चुका है, अब ये यहाँ से गिरने वाला है, ये भी एक गलत लाइन है। नंबर फोर, आखिर में सब स्टॉक्स रिकवर कर ही लेते हैं, इसका कोई भी प्रूफ नहीं है। नंबर पांच, मेरे में कुछ अलग बात है, मैं बाकी लोगों से बेटर हूँ स्टॉक सेलेक्ट करने में। Chapter 19 options future and shorts. इस चैप्टर में ऑथर हमें मना करते हैं options, future and short trading नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सबसे ज्यादा लॉस इसी में होता है। Chapter 20 50,000 French man can be wrong. इस चैप्टर में ऑथर बात करते हैं कि नो मैटर सब लोग क्या बोल रहे हैं, पर आपको अपने स्ट्रैटेजी पे स्टिक करना चाहिए, यानी कंपनी को समझिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है। कभी भी मार्केट को टाइम करने की कोशिश ना करें और हमेशा अपने आप को स्टूडेंट मानिए, जिससे आपको ग्रोथ जल्दी मिलेगी। तो ये था chapter wise summary of one up on wall street, जिसके ऑथर है peter lynch. उम्मीद करता हूं कि आपको ये मेरी समरी पसंद आई होगी। तो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप रीडिंग, कीप ग्रोइंग।